दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel पे स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं श्री जयनारायण मिश्रा पीजी कॉलेज अर्थात KKC के एडमिशन के बारे में, किसकी काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, कितनी फ़ीस पड़ने वाली है और फीस आपको कब जमा करनी पड़ेगी और कैसे आप फीस जमा करेंगे और मेरिट लिस्ट कब आएगी और आपके कितने परसेंट होने चाहिए जिससे फर्स्ट लिस्ट में ही आपका नाम आ जाए। तो चलिए फिर इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक वॉच करना और चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। KKC से संबंधित सारी अपडेट आपको मेरे चैनल के द्वारा मिलती रहेगी। जैसे ही फर्स्ट मेरिट लिस्ट आएगी आपको मैं बता दूंगा एक वीडियो बना के कि हाँ फर्स्ट मेरिट लिस्ट आ गई, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आप लोग jnpg की वेबसाइट पे आ सकते हो और यहाँ पर आप लोग एक नोटिस चल रही है रिगार्डिंग में, ये आप लोग पढ़ सकते हो। यहाँ पर कहा गया है कि 2 सितंबर को शाम तक आपकी मेरिट लिस्ट आ जाएगी और पाँच, पाँच सितंबर से आपका जो एडमिशन है, जो काउंसलिंग है, वो स्टार्ट हो जाएगी। तो 2 तारीख को मेरिट लिस्ट आएगी और 5 को आपको जाके एडमिशन लेना होगा। तो एडमिशन लेने के लिए डॉक्यूमेंट कौन-कौन से रिक्वायर्ड होंगे, चलिए उन पे बात करते हैं। दोस्तों, जैसे ही आपका नाम फर्स्ट मेरिट लिस्ट में आ जाएगा, आपको 5 तारीख को जाके एडमिशन लेना होगा और वहाँ पे आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे तो मैं आपको बता दूँ, आपने जो रजिस्ट्रेशन किया था उसकी 2 फ़ोटोकॉपी आपको लेकर जाना ही जाना है। आप लोग 3-4 फ़ोटोकॉपी ज़रूर करा लेना। और जो आप लोग फ़ीस जमा करेंगे, फ़ीस दोस्तों आप ऑनलाइन जमा कर सकते हो या फिर बैंक के द्वारा जमा कर सकते हो। बैंक में भी जमा होती है, लेकिन ऑनलाइन ज़्यादा बेस्ट होगा। दोस्तों, आपको दो ढाई सौ रुपये एक्स्ट्रा पड़ जाएगा, वो ठीक रहेगा, लेकिन ऑनलाइन ही आप लोग फ़ीस जमा करना, क्योंकि बैंक में कभी-कभी पेमेंट फंस जाता है तो प्रॉब्लम हो जाती है, तो इसलिए आप लोग ऑनलाइन ही जमा करना। उसके बाद कक्षा 10 और 12 की ओरिजिनल मार्कशीट और उसकी दो-दो फ़ोटोकॉपी आपको लेकर जाना है दोस्तों। और स्नातक, वैसे स्नातक की तो आपको लेना नहीं एडमिशन, तो यहाँ पर चरित्र प्रमाण पत्र, आपको चरित्र प्रमाण पत्र कैरेक्टर सर्टिफिकेट काउंसलिंग के टाइम पर ही देना होगा और आधार कार्ड की भी फ़ोटोकॉपी आपको देना होगा। मैं आपको बता दूं कि टीसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। टीसी की ज़रूरत आपको एक महीने बाद आपका एग्जामिनेशन फॉर्म भराया जाएगा, तब आपसे टीसी ली जाएगी, इसलिए यहाँ पर टीसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट देना ही देना होगा। तो ये हो गए डॉक्यूमेंट्स। और आपको जाति और निवास भी दिखाना होता है, इसकी भी फ़ोटोकॉपी वहाँ पर लगती है और ये देखते भी हैं। कक्षा 10 और 12 के भी मार्कशीट वहाँ पर ओरिजिनल देखी जाती है, लेकिन उसकी फ़ोटोकॉपी ली जाती है।
तो आपके पास ये भी होना चाहिए। अगर आपके पास नहीं होगा तो फिर आपके लिए प्रॉब्लम होगी, तो इसलिए आपको सारी फ़ोटोकॉपी करा लेनी है। और मैंने बोला कि फ़ीस आप जब तक नहीं जमा करेंगे तब तक आपको काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने नहीं दिया जाएगा, इसलिए फ़ीस जमा करना ही होगा और फ़ीस ऑनलाइन ही जमा होगी। आप अपने घर के आसपास कहीं साइबर कैफ़े होगा तो वहाँ से आप जमा करा सकते हो, या फिर KKC जब आप काउंसलिंग कराने आएंगे तो KKC के सामने काफ़ी सारे साइबर कैफ़े हैं, वहाँ से फ़ीस ऑनलाइन जमा होती है, तो आप वहाँ से भी फ़ीस ऑनलाइन जमा करा सकते हो। कितनी फ़ीस पड़ेगी चलिए हम उस पर भी बात कर लेते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जिन बच्चों का बीए में हो जाएगा उन्हें सिर्फ छत्तीस सौ बीस रुपये ही जमा करने होंगे, फर्स्ट सेमेस्टर की फ़ीस है। आपको टोटल पैसे नहीं जमा करने, आपको हर सेमेस्टर में यहाँ की फ़ीस जमा करनी पड़ेगी। तो कितनी फ़ीस जमा होगी? छत्तीस सौ बीस रुपये जमा होगी फर्स्ट सेमेस्टर में, और सेकेंड सेमेस्टर में सोलह सौ रुपये। तो फ़ीस दोस्तों मैं आपको बता दूं हर साल की तुलना में इस साल काफ़ी ज़्यादा घटाई गई है, नहीं पहले इससे ज़्यादा फ़ीस थी। और बीकॉम की फ़ीस इकतालीस सौ बीस रुपये आपकी पड़ेगी, और बीएससी बायो वाले की उनचास सौ नब्बे, और बीएससी मैथ वालों की सैंतालीस सौ पचास पड़ने वाली है, और एलएलबी वालों की पाँच हज़ार पाँच सौ छाछठ पड़ने वाली है फर्स्ट सेमेस्टर की, और सेकेंड सेमेस्टर की इतनी पड़ेगी। और बीएड की दोस्तों नौ हज़ार नौ सौ पैंतीस पड़ती है, इससे ज़्यादा नहीं पड़ती है। तो ये हो गई फ़ीस आपकी। लेकिन दोस्तों जिन बच्चों का सेल्फ फाइनेंस में नाम आएगा उनकी फ़ीस बहुत ज़्यादा हो जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हो सेल्फ फाइनेंस, सेल्फ फाइनेंस बिल्कुल लास्ट के बच्चे होते हैं जिनका नाम आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बीए की फर्स्ट सेमेस्टर की फ़ीस ही मात्र आठ हज़ार पचहत्तर रुपये है, और सेकेंड सेमेस्टर की छप्पन सौ रुपये है। और बीएससी बायो, बीएससी मैथ की पंद्रह हज़ार पाँच सौ पचपन और सेकेंड सेमेस्टर की छब्बीस सौ, और बीएससी स्टैटिक्स की तेरह हज़ार पचपन और सेकेंड सेमेस्टर की छब्बीस सौ, और बीकॉम की दस हज़ार पाँच सौ और सेकेंड सेमेस्टर सात हज़ार छः सौ। तो जिनका सेल्फ फाइनेंस में नाम आएगा, और सेल्फ फाइनेंस में नाम उनका आता है जिनके परसेंटेज कम होते हैं, और इनका बिल्कुल लास्ट में आता है। तो फर्स्ट मेरिट लिस्ट में मैं आपको बता दूं, जनरल वालों का सिक्सटी एट प्लस पे नाम आ जाएगा फर्स्ट मेरिट लिस्ट में, कंफर्म है। और ओबीसी का सिक्सटी फाइव प्लस पे फर्स्ट मेरिट लिस्ट में ही नाम आ जाएगा। और एससी का सिक्सटी थ्री प्लस पे अगर इतने परसेंट ट्वेल्थ में होंगे तो आपका नाम आ जाएगा पहली ही मेरिट लिस्ट में। और एसटी का तो अगर फिफ्टी फोर भी होगा तब भी फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम आ जाएगा।
तो ये है दोस्तों कट ऑफ और फीस आपको इतनी देनी होगी। डॉक्यूमेंट्स आप लोग बनवा लीजिए, जो भी नहीं है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट आप लोगों को ज़रूरी है तो आप लोग ज़रूर उसको बनवा लीजिए। फिर भी कोई सवाल रह गया है तो आप लोग पूछ ज़रूर लेना। और बात फ़ीस की रही तो फ़ीस ऑनलाइन ही आप लोग जमा करना। बैंक से कभी-कभी होता है कि नहीं कटती है और बैंक वाले मोहर लगा के दे देते हैं कि हाँ जाओ आपकी फ़ीस जमा हो गई है, तो उसमें प्रॉब्लम हो जाती है। तो आपके पास ये ज़रूर होना चाहिए। और यहाँ पर जब आपका एडमिशन हो जाएगा तो आपको स्कॉलरशिप का फॉर्म भी भरने का मौका मिलता है, तो आप सभी लोग स्कॉलरशिप का फॉर्म भी भर पाओगे। और कॉलेज बेस्ट है, आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। और यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश दोनों में क्लासेस चलती हैं। जो बच्चे इंग्लिश के होंगे उन्हें इंग्लिश में पढ़ाया जाएगा और जो बच्चे हिंदी में होते हैं उनकी हिंदी में हिंदी की क्लास अलग से लगती है। तो हिंदी और इंग्लिश दोनों की क्लासें अलग-अलग लगती हैं। तो आप इंग्लिश से हैं तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है दोस्तों। तो यही कुछ था इस वीडियो में। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।